हाई गाईज वेलकम बैक आएम विवेक सिंगल फ्रम ट्रेडिंग विवेक डॉट कॉम और आज हम बात करने वाले हैं BPCL के बारे में BPCL and IOCL means Indian Oil Corporation and BPCL इन दोनों के बारे में बात करेंगे यहाँ पर इन companies को discuss करने का reason है कि जो macro economics है और जो financials है एक particular time पर अपसे करीब 3 years back 4 years back यहाँ पर same situation थी जो अभी वापस से emerge हुई है और उस time पर एक अच्छी opportunity आई थी और उस opportunity के चलते अच्छे खासे profit भी हुए थे तो same situation आज की date में नजर आती है यहाँ पर मैं आपके सामने दोनों scenario रखूँगा कि उस time पर क्या हुआ था and same अभी उसी तरीके से क्या चीज़ हो रही है क्या यहाँ पर government के decision से उन सब चीज़ों को discuss करके यहाँ पर एक trading की opportunity है या नहीं है इन सब चीज़ों को discuss करेंगे लेकर यहाँ पर मेरी किसी भी तरह की आपको opinion नहीं है कोई भी राय नहीं है मैं यहाँ पर एक similarity आपके सामने रखूँगा कि इससे पहले जब four years back सेम तरह की situation थी तब क्या हुआ और अभी जब सेम तरह की situation है तो क्या होने के chances हैं अगर history यहाँ पर repeat होती है तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले एक बार जो पुरानी बात है हम उस बात को ले लेते हैं और यहाँ पर एक ये news थी IOC, BPCL and HPCL likely to take 4500 क्रोर रुपीज of hit in FY 2019 2019 तो यहाँ क्या ये point था इस point was कि यहाँ पर government ने बोला था कि एक particular हिस्सा क्योंकि उस टाइम पर oil के prices बहुत जादा बढ़ गए थे तो एक particular यहाँ पर hit government के बतले oil marketing companies ने लेना था तो यहाँ पर वो क्या point है वो ये point है अगर हम यहाँ पर धियान से देखें the center announced a cut of 2.5 rupees liter on petrol and diesel rates giving some relief to consumers and the government will cut excise duty by 1.5 rupees and oil PSUs to absorb remaining 1 rupee it means per liter चाहे वो petrol है या diesel है उस टाइम पर ये एक announcement की गई थी उस टाइम पर हमारे जो चीफ मिनिस्टर थे वो अरुन जेटली जी थे उन्होंने ये announcement की थी कि 1 rupee oil marketing companies को absorb करना पड़ेगा अब यहाँ पर ये absorb क्यों करना पड़ेगा उस टाइम पर ऐसा क्या हुआ था तो ये news कब की है this news is of October 18 October 18, 5th October 2018 तो वहाँ उस टाइम पर एक बार price देखते है कि oil के prices क्या थे मैंने यहाँ पर UK oil यानि की Brent oil का यहाँ पर चार्ट ओपन किया है and October 2018 में जब यह news आई थी तो वह 5th October था and 5th October को यहाँ पर prices क्या थे इसने almost एक बहुत बड़ी rally के चलते यहाँ पर एक peak पर पहुँचा था 86 rupees x 86 dollar पर barrel का यहाँ पर price था और क्योंकि यह control से बाहर हो जाती है चीजे government के भी कि अगर इसे same speed से जिस speed से हाँ पर crude बढ़ा है अगर same speed से petrol diesel के prices बढ़ते चले जाएंगे तो यहाँ public के लिए यहाँ थोड़ी सी चिंता की बात हो जाती है क्योंकि वो inflation एक बढ़ने के chances होते हैं और inflation को trim down करने के लिए government को इस तरह के actions लेने पड़ते हैं और इसका reason क्या था इसका reason simple था कि जो crude के prices हैं वो means in last one year and three four months 44 dollar per barrel से बढ़कर 86-87 dollar per barrel हो गए थे almost double हो गए थे तो इस चीज को कम करने के लिए ऐसा क्या गया लेकिन उसके बाद क्या prices same level पर रुक पाए नहीं prices same level पर नहीं रुके और उसके बाद में सारी चीजे नीचे आ गई तो यहां अगर हम देखें इस particular date को IOCL and DPCL ने किस तरीके से behave किया था इन दो दिन में तो उससे हमें एक idea लग जाएगा कि अभी उसके बाद और हुआ क्या था तो यह दो दिन की हाँ पर ग्रावट है 4th October and 5th October इन दो दिनों में IOC का share 11% डाउन गया था और next day 15% डाउन गया था तो टोटल मिलाकर जो इन दो दिन में overall fall था that fall was closing basis पर 25% और intraday basis पर 33% लेकिन इस fall के बाद हुआ क्या अगर suppose किसी ने इन दोनों दिन के fall के बाद यानि कि इस event के बाद इस चीज को इन दोनों इस stock को purchase कर लिया होता तो उसका result क्या निकलता कि जिस price से जिस level से गिड़ना शुरू हुआ वापस से same level पर prices पहुँच ग भी purchase किया आता क्योंकि हम यह मान कर नहीं चल सकते जो during the day low बना हम उसी पर purchase कर लेंगे वो बहुत speculative सा situation रहती है बहुत ज्यादा lucky होने वाली बात है कि हम bottom पर किसी चीज को बिलकुल extreme bottom पर purchase कर लें and extreme top पर sell कर दें ऐसा होता नहीं है तो हम closing basis पर इसको लिया same अगर हम देख आई थी so BPCL भारत Petroleum Corporation was down by 12% on 4th of October and on 5th of October this was down by 20% तो दो दिन में मिला कर इसमें जो total fall था वो IOCL से भी जादा था closing basis पर this was 29.89% almost 30% and intraday basis पर it was 37% लेकिन result क्या निकला very soon within next few months यह इस टोग जहां से गिरे थे सारे के सारे वहीं पहुँच गए तो ऐसा क्यों हुआ एसा होन के लिए मैंने आपको जैसे बताया UK oil का हमने chart देखा जिसको हम brand crude कहते हैं तो उसके चलते हमें पता चल गया कि जब prices नीचे आगे जिस reason से यहां पर excise duty cut करनी पड़ी थी और gross margin कम करना पड़ा था जब वो यहां से prices cool off हो गए तो यह situation ठीक होई तो आज की date में क्या situation है अ almost 5 times हुआ है 20 डोलर तक नीचे पहुचा था और उपर आकर 133, 134 इसने टच किया लेकिन अगर हम pandemic से पहले का भी level देखने लगें तो pandemic से पहले level 70 के आसपास था और 70 से बढ़ते बढ़ते यह almost 137 पहुचा तो यहां पर वही almost 100% के आसपास का एक upside है क्योंकि हम यहां पर इ unforeseen situation था जो 100 years में पहले बार हुआ था वैसे तो अभी भी जो prices बड़े हैं वो भी unforeseen ही है क्योंकि Europe में almost 100 years के बाद ही किसी ने अंदर हुसने की ताकत दिखाई है वो ताकत अच्छे के लिए है बेकार के लिए उस point पर नहीं जाते लेकिन reason यही है और इस reason के चलते क्या ह हुआ है again यहां पर same scenario है oil marketing companies are going to be under pressure and under pressure why क्योंकि जो इनका gross margin था वो gross margin यहां पर कम हो जाएगा वो कम क्यों होगा क्योंकि government ने यहां पर subsidy को sorry exercise duty को कम करने की बात की है और जो कम करने की बात की है उसमें सिर्फ और सिर्फ जब नुकसान होता है तो government कभी भी ऐसा नहीं करते कि सिर्फ अपनी तरफ से यहां पर कमी कर दे और बाकी कुछ भी कम ना करे तो यहां अगर हम दूसरी news देखते हैं जो 23rd में को आई थी HPCL BPCL IOC will OMC stocks remain under pressure on excise duty cut वो इसलिए क्योंकि यहां पर gross margin थोड़ा सा कम हो जाएगा और ऐसा होता भी है because all these are government companies और government companies में हमेशा एक ची listing these companies on NSE and उनमें क्योंकि public भी shareholder रहती है उस चीज के बावजूद भी यहां पर क्या result होता है कि government इनको पूरी अपनी company मानती है और जो नुकसान यहां पर इन companies के लिए नहीं होना चाहिए वो चीज़े भी यहां पर hit कर जाती है same चीज LIC के case में होती है अगर किसी bad company को bailout क रहता है अभी तक यह चीज ठीक थी जब तक यह company listed नहीं थी लेकिन LIC क्योंकि अभी listed company है इसमें public का भी पैसा है तो अब इस तरह के decisions नहीं आने चाहिए लेकिन क्योंकि यह general practice है तो यह चीज़ असल में होती रहेंगी लेकिन अभी भी इन सब चीजों के चलते हैं जब य लिए गए हैं जिस तरीके से तब Brent oil नीचे cool off हुआ सारे prices वापस आ गए सेम इसी तरीके से आज की date में भी यह सारे stocks under pressure हैं और same scenario यहां पर भी नज़र आता है अगर हम IOCL की बात करने लिए तो IOCL तो उस price पर पहुंचा जिस price पर 2018 में यहां से ग्रावट आई थी और उस गए थे और आज की date में यह फिर से same level पर इसी तरीके से गिरे हुए हैं तो यहां पर क्या opportunity नज़र आती है कि जो prices जिस level से prices गिरे हैं उन level पर यह वापस से बहुत जल्दी जा सकते हैं और वो कौन से levels हैं यहां से लेकर अगर हम देखें सो this is 73% का यहां पर movement है अगर हम इ probability जिस चीज की बहुत जादा है क्योंकि जिस price पर अभी UK oil रुका हुआ है इस price पर इसका रुकना almost नामुम्किन है impossible है उसका reason है कि किसी भी country के लिए यह prices favorable नहीं है और कोई भी country इस price पर crude के sustain रहने के लिए favor में काम नहीं कर सकती वो इसको support नहीं कर सकती there will be reasons जो create किये जा अब यहां पर अगर हम BPCL की बात करने लगे तो BPCL भी नीचे आया किया वो हमने देख लिया BPCL नीचे आया और IOCL वो भी हमने देख लिया दोनों नीचे आया अब यहां पर एक point जो आती है इस main business को लेकर कि विवेक भाई आपको नहीं लगता कि अब electric vehicles का जमाना है solar energy क इसके चलते हैं इंडिया में crude की जब demand ही कम हो जाएगी जब petrol diesel की demand ही कम हो जाएगी तो यह companies अच्छा कैसे perform करेंगी तो यहां इस business को समझने के लिए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूं कि इंडिया में oil की demand अभी कितनी है so this is a news of 17th March 2022 not the news but इस तरह के जो numbers होते हैं वो actual में facts होते हैं इंडिया's oil demand rose from 4.51 million barrel per day in 2020 to 4.76 million barrel per day in 2021 तो यहां पर within one year यह इतना यहां पर jump कर गया और यह तो अभी फिलाल की बात है इंडियान oil demand likely to jump by 8% to 5.5 million barrel यह भी एक का यहां पर number आया है it is likely लेकिन जो government के actual में next 7-8 years के numbers हैं जो projected numbers है वो क्या कहते हैं इंडिया's oil demand is projected to rise at fastest pace in the world to reach 10 million barrel per day तो जब भी हमारे mind में यह चीज आये कि electric vehicles का जमाना है electric vehicles का जमाना होगा लेकिन जो इंडिया की बढ़ती हुई army है वो electric पर नहीं चलती जो railway's है वो पूरा electric पर नहीं चलता जो transportation है सारा electric पर नहीं चलता जो trucks हैं electric पर नहीं चलते जो factories हैं वो सारी electric पर नहीं चलती तो यह यह सारी चीज़े और जो number of cars हैं अभी भी hybrid cars ही आएंगे और number of cars बहुत speed से grow करेंगी और जो पहले 800cc की ज्यादा कारे बिखती थी आने वाले time में शायद वो 1500cc है 2000cc की ज्यादा कारे बिखेंगी तो यहाँ पर जो demand है वो demand सीधी सीधी increase होती हुई नजर आती है जो current demand है वहा largest refining company in India company owns 11 refineries across India with a total capacity of 81.2 million metric ton per annum तो यह यहाँ पर सीधे सीधी दिन के expansion plans भी है यह चीज़े लगातार बढ़ेंगे expansion plans कैसे पता चलेंगे हम balance sheet में जाकर CWIP देख सकते हैं तो यह इनकी operational capacity है and under construction capacity कितनी है 44,000 crore तो यहाँ पर 25% के असपास की capacity increase होते वे नजर आती है that will keep on increasing अगर हम past में भी देखें तो लगातार इनका जो fixed assets है वो लगातार increase हुआ है क्योंकि India में increasing demand है उस increasing demand को यहाँ पर supply देने के लिए maintain करने के लिए उसकी पूर्ती करने के लिए यहाँ in oil marketing companies को अपनी refinery में यहाँ पर बढ़ोतरी करनी पड़ेगी तो same thing is happening here और अगर हम BPCL की बात करने लगे तो BPCL में भी यहाँ पर लगातार इनकी capacity increase हुई है 19,000 crore की fixed assets से increase होते होते यह 94,000 crore की fixed assets तक पह रिजन देख लिया और वो रिजन स्वापर से normal भी होंगे यह भी समझ लिया और हमने demand भी समझ लिए कहीं valuation बहुँ ज़ादा महेंगे तो नहीं है लेकिन अगर हम valuation कर भी जाने लगें है वो अच्छे margin है सेम अगर हम IOCL की बात करने लगें IOCL तो और भी सस्ती मिल रही है this is available at just a PE of 4 and book value is 142 currently available at 110 तो यह दोनों यहाँ पर valuation भी support करते है macro economics भी support करती है क्योंकि increasing demand है यहाँ पर जो अभी in shares में गिरावट आई है वो गिरावट किसली आई है कि बढ़ते हुए crude prices की वज़ए से government ने जो यहाँ पर pressure डाला है इनके उपर कि अपना gross margin कम कर लो जिससे हमें excise duty उतनी जादा कम नहीं करनी पड़े it means कि 8 rupees हमें excise duty कम क तो 1 और 2 rupees का gross margin आप भी bear कर लो वो अपना कम कर लो और जैसे ही यहाँ पर crude की situation ठीक होगी जो होनी ही है उसमें कोई दोराए नहीं है पाश में हमेशा जब भी crude इस तरह के level पर गया है immediately उसके बाद में prices नीचे आये हैं अगर हम crude oil को वापस से देखने लगें एक बार कि कि इस तरीके इसने long term में behave किया है मैं आप पर weekly chart open करके दिखाता हूँ आपको तो जब भी यहाँ उपर गया 2008 में almost same level पर नीचे आया फिर गया फिर same range में रहा और नीचे crash कर गया फिर उपर गया फिर नीचे आ गया और अभी उपर गया और same level पर आकर फिर से रुग गया क्य because India's per capita income is just $2,000 और it is expected to go up of course लेकिन अमेरिका जो developed countries है वहाँ per capita income $50,000 से लेकर $70,000-$80,000 तक है वहाँ पर crude की demand उतनी ज्यादा शायद नहीं बढ़ेगी क्योंकि वहाँ पर GDP growth rate उतना ज्यादा नहीं है इंडिया में GDP growth is going to be 7-8% लेकिन जो western world है वहाँ पर शायद 1% से 3% के बीच की GDP growth है तो वहाँ crude की demand उतनी नहीं है और वहाँ पर जो renewable energy को में fossil fuel energy को shift करने का जो scope है वो बहुत ज्यादा है क्योंकि उनके पास resources है उनके पास infrastructure है उनके पास पैसा है इंडिया अभी भी इंडिया को grow करने के लिए बाहर से आएवे पैसे की तरफ हमें ध्यान लगा ना पड़ता है हमें बाहर से पैसा चाहिए होता है लेकिन उन countries को बाहर से पैसा नहीं चाहिए होता उन country उसको बाहर से टैलेंट च Sach Yoda है तो चायना से इंडिया से फिलिपिन से जो ये developing country है मेरे साब्स Crunchy觀眾 से पर अपनी machen समझ से अपने risk पर अपनी capability के हिसाब से trade लेंगे मैंने आपके सामने same सारा scenario रुखा सारा business समझाया सारे financials देख लिया हमने business prospect देख लिया charts की movement देख लिया और यही सब देखकर जब हम कुछ trade लेते हैं तो हमारे पास reasons होने चाहिए क्योंकि खरीदने के बाद भी अगर चीज़े नीचे चली जाए और हमारे पास reasons होते हैं और हमारे पास reasons नहीं होते तो हम hold नहीं कर पाते reasons कब होते हैं जब हम खुछ से analysis करते हैं या फिर सामने से analysis आया तो उसको समझते हैं और reasons कब नहीं होते हैं जब हम सिर्फ और सिर्फ सुनने के बाद में आँख बन करके trade ले लेते हैं अपनी analysis अपना confidence नहीं create करते हैं तो यहाँ पर student बनने की जरुत है सिर्फ और सिर्फ follow करके काम नहीं चलेगा follow इतना करें कि video आई और learning के लिए इंटिमेशन है नोटिफिकेशन है अब इसको देखना है सीखने के लिए follow करने के लिए नहीं तो कल फिर मिलेंगे एकनी video के साथ तब तक मजे कर रहा थैंक यू सो मच have a nice day